जॉब के बदले जमीन, जिसको लेकर आरोप लगा है और सीबीआई की तरफ से आज रेड की गई Bihar में आरजेडी के अलग अलग ठिकानों पर, नेताओं के ठिकानों पर। इसी से जुड़ी एक बड़ी खबर यह कि आरजेडी एमएलसी सुनील सिंह के घर पंद्रह घंटे तक छापेमारी की कार्रवाई हुई है सीबीआई की। सीबीआई ने रेड के दौरान सुनील सिंह का पूरा फ्लैट खंगाला है। सुनील सिंह के फ्लैट में दाखिल हुई tv nine Bharatvarsh की टीम। पंद्रह घंटे तक सीबीआई की ये रेड चली है और ये देखिए तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। दरअसल ये पूरा मामला जॉब के बदले जमीन का ये मामला है, जॉब के बदले प्लॉट का ये पूरा मामला। और इसी मामले में सुनील सिंह जो कि कोषाध्यक्ष भी हैं, जो कि एमएलसी हैं आरजेडी के, उनके घर पर पंद्रह घंटे तक ये रेड की कार्रवाई चली है, छापेमारी की कार्रवाई चली है। पूरा फ्लैट खंगाला गया है सीबीआई की तरफ से। और ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, सुपर एक्सक्लूसिव तस्वीरें जो आपके सामने, सुनील सिंह के फ्लैट के अंदर tv nine Bharatvarsh की टीम दाखिल हुई है। सुनील सिंह का यह दावा है कि दो लाख उनसठ हजार कैश मिला है। रुपेश इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। रुपेश, आप खुद इसके जो फ्लैट है, जो तस्वीरें अभी इस वक्त हम दिखा रहे हैं दर्शकों को, आप खुद इसके अंदर गए, क्या आपने देखा पंद्रह घंटे तक की जो छापेमारी की कार्रवाई हुई है उसमें क्या कुछ बरामद हुआ है टीम को, क्या जानकारी अभी तक?
देखिए, बाहर से वाकई अहले सुबह से ये आश्चर्य हो रहा था कि आखिर सीबीआई की टीम सुनील सिंह के आवास में पंद्रह घंटे तक कर क्या रही है। जैसे जैसे सुबह का वक्त बीता, दोपहर का वक्त, शाम और देर शाम तक, अभी कुछ देर पहले सीबीआई की जो टीम है वो बाहर निकली है और उसके पहले दो सदस्य बाहर निकले थे। जो कागजात अंदर बरामद हुए थे उन कागजात का फोटो स्टेट कराया था, उसके बाद पूरी टीम अंदर आ गई थी और पूरे इस दरमियान पंद्रह घंटे तक लोग बाहर जमा रहे कि क्या वाकई सुनील सिंह को गिरफ्तार किया जा रहा है, क्योंकि सुनील सिंह की पत्नी ने बाहर से इस तरह का इशारा किया था कि सुनील सिंह को गिरफ्तार भी किया जा सकता है।
जी
लेकिन पंद्रह घंटे तक मैंने जो देखा अंदर इस फर्स्ट फ्लोर पे जिस बालकनी को हम दिखला रहे थे उसका जो जो डुप्लेक्स है।
ठीक ठीक है, तो अभी बस कुछ देर पहले सीबीआई की जो टीम है यहां से निकली है। मैं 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 आपके पास आऊंगा, मैं आपके पास आऊंगा रुपेश, लेकिन क्योंकि जो रिपोर्ट है जो कि आप दर्शकों के लेकर आए हैं, जो आप सुनील सिंह के फ्लैट के अंदर गए, पहले दर्शकों को वो दिखाना चाहेंगे कि अंदर tv nine Bharatvarsh ने अपने कैमरे से क्या देखा अंदर, आप देखिए।
पंद्रह घंटे सीबीआई ने आपके साथ आपके घर में मैंने देखा किस तरह से पूरा घर पीछे देखिए, एक एक कागजात जो हैं किस तरह से अस्त व्यस्त, क्या किया आखिर पंद्रह घंटे क्या कार्रवाई हुई।
वही तो हम जानना चाह रहे हैं कि आप पंद्रह घंटे से लगातार ये पूछने में परेशान थे कि आप तेजस्वी जी से क्या संबंध है, लालू जी से आपका क्या संबंध है, उनका कौन पैसा कहाँ रखा हुआ है, कौन जमीन कहाँ खरीदा गया है। अरे भाई, कोई उनके हम पी एस हैं क्या? आपको अगर जानकारी है तो आप जाकर वहाँ रेड कीजिए। तो नहीं, हमको तो जानकारी मिला है कि आपके यहाँ करोड़ों रुपया है। तो हम बोले कि तो क्या पंडित से जतरा पूछ के आप जांच कीजिएगा?
हम लोग को किसी रूम में बंद कर दीजिए और आपको जो करना है कीजिए। और क्या हुआ, पूरे जांच में तेरह घंटे के जांच में दो लाख उनसठ हजार छह सौ चालीस रुपया प्राप्त हुआ मात्र।
मात्र मात्र।
वो भी कैसे, बिस्कोमान और यहाँ दोनों मिला के मेरा एक एक खंगाल दिया गया, वहां चेंबर पूरा बिस्कोमान खंगाल दिया गया और उसके बाद दो लाख उनसठ हजार रुपया मात्र मिला। मैंने पूछा कि आप बताइए कहाँ है मेरा करोड़ों रुपया, आप ही बताइए कहाँ है मेरा करोड़ों रुपया। देखिए, इस तरह से आप जलील मत कीजिए लोगों को। अगर रेड करना होगा तो लाखों लोगों के यहाँ रेड करना होगा। मेरा वही संबंध है लालू जी से जो लाखों कार्यकर्ता का है।
लेकिन आप बेहद करीबी हैं सुनील जी, दो मिनट कि आ, राबड़ी राब, रा, Rabri Devi आपको Rabri Devi आपको भाई, हाँ,
तो हम इसे इनकार कर जाएं, हम इसे इनकार कर जाएं कि हम नहीं करीबी हैं, हम इसे इनकार नहीं कर सकते हैं। हम काफी करीबी हैं और हम ही नहीं, हमारे जैसे लाखों कार्यकर्ता उतना ही करीब है जितना मैं करीब हूं।
तो क्या नौकरी के बदले जमीन देने के मामले में भी कुछ सवालात किए गए आपसे?
हम बोले कि जिस चीज से हमें लेना देना नहीं है, आप रेड में आए हैं सुनील सिंह के यहाँ, आप सुनील सिंह के प्रॉपर्टी को जांच कीजिए, सुनील सिंह के बैंक अकाउंट से तेजस्वी जी को रुपया गया कि नहीं, हमने कहीं रुपया दिया है कि नहीं, उनका रुपया मेरे पास आया कि नहीं, lalu yadav के किसी परिवार का मेरे पास रुपया आया कि नहीं। आप इस जांच के लिए आए हैं, आप इस जांच को कीजिए, हमसे फालतू बात मत पूछिए। और अगर पूछना आपका कंपल्सन है तो आप हमसे लिखित में पूछिए, हम लिखित में जवाब देंगे। इसके अलावे वो लोग जो कर सकता था किया।
सेल डीड भी कहा जा रहा है, जमीन के बहुत सारे कागजात देश भर में दो सौ सेल डीड मिले हैं, क्या आपके यहाँ से भी कुछ इस तरह का कुछ बरामद हुआ है?
हाँ लिया, जो मेरा फ्लैट का कागज है वो ले गया, फोटोकॉपी, कहा कि हमको तो दिखाना पड़ेगा कि हमने कुछ लाया है, वो ले गया। जो और जगह मेरा फ्लैट है उसका कागज ले गया। उसके बाद जो हमने जब
एक एक चीज़ जो इलेक्ट्रॉनिक सामान से लेकर के ये जो लैपटॉप है, हार्ड डिस्क इसका ले जाया गया है। जैसा कि सुनील सिंह ने खुद बताया कि बेटे जो एम बी ए करता है उस बेटे ने अपना एक कंप्यूटर और लैपटॉप है, वो लैपटॉप तक सब कुछ ले जाया गया है। और यहाँ पर फॉल्स सीलिंग को भी चेक किया गया है। मेटल डिटेक्टर बाद में मंगाया गया था और मेटल डिटेक्टर से एक एक चीज़ की, हालांकि मात्र दो लाख उनसठ हज़ार आप अगर देखें तो ये और एक कमरा इधर भी है, सब कुछ आप देखिए। इस कमरे में भी आप देखिए, वो कमरे TV nine Bharatvarsh उन जगहों तक पहुंचा है जहां पर सीबीआई पंद्रह घंटे गुजार कर यहां से वापस जा चुकी है। और ये देखिए, ये जो सब सामान हैं ये किस तरह से रखे हुए होंगे अंदाज़ा लगाया जा सकता है। सब सामान को एक एक करके, जितने ब्रीफकेस हैं, जितने सामान हो सकते हैं, सारे साजो सामान को एक एक करके निकाला गया है। और आप देखिए यहाँ पर पंद्रह घंटे यहाँ पर गुजारने के बाद से सीबीआई की टीम बाहर निकली है। पंद्रह घंटे तक यहाँ पर सीबीआई की टीम और एक एक सामान, घर बहुत खूबसूरत घर भी है, क्योंकि चेयरमैन के ये बिस्कोमान के चेयरमैन हैं, लिहाजा उस कमरे में भी हम उधर से गए थे। एक एक सामान को यहाँ पर बिखरा हुआ आप देख सकते हैं। और
दिया ये सब देखिए ना, ये सब तोड़े हुए हैं नीचे से, देखिए ना, ये सब तोड़े हुए हैं, ये सब तोड़े हुए हैं, देखिए
कहाँ कहाँ पे ओ, ये जो बता रहे थे सुनील सिंह खुद बता रहे थे कि ये जो नीचे जो फ्लोरिंग की गई है कि क्या इस फ्लोर के नीचे कुछ है, ये भी तोड़ा गया है, ये खुद बता रहे हैं। ये ये क्या हुआ है?
इस इस सबको तोड़ा है, वो तोड़ा है, उखाड़ के तोड़ा है।
अच्छा, उखाड़ के क्या कोई क्या लगा के उखाड़ा गया,
हाँ, वो क्या चीज से लगाया वो तो वही लोग जानेगा ना, उखाड़ के देख ही रहे हैं कि कैसे तोड़ा है।
कैसे तोड़ा गया है? तो ये आप देखिए कि हर तरफ से एक एक चीज़ को उखाड़ दिया गया यहाँ पर।
और चलिए सुनील सिंह जो कि बता रहे थे और अभी रुपेश का हम रुख कर रहे हैं और शायद से उनके साथ आरजेडी के एमएलसी खुद सुनील सिंह उनके साथ मौजूद हैं। आप ओवर टू रुपेश, बताइए क्या बोल रहे हैं।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, सुनील सिंह खुद हमारे साथ मौजूद हैं, समर्थकों का हुजूम भी है। और पंद्रह घंटे से मैं यहाँ पर सुबह साढ़े सात के आसपास पहुँचा था और जैसे ही जैसे समर्थकों को ये पता चलने लगा कि उनके सुनील सिंह जो सहकारिता के एक तरह से आप पुरोधा माने जाते हैं, बिस्कोमान के चेयरमैन भी हैं, गांव-गांव से कई जगह से हमने सुना कि मोतिहारी से कोई किसान आया है, कोई पैक्स अध्यक्ष आया है, राजनीतिक कार्यकर्ता, राजद के कार्यकर्ता कम और आपके लोग ज़्यादा यहाँ पर पंद्रह घंटे से जमे हुए थे।
देखिए, ये तो जहाँ भी लोगों ने जहाँ भी सुना है तो जो शुभचिंतक लोग होते हैं उनको अपने लोगों के बारे में जानने का बहुत उत्सुकता रहता है। वो लोग जहाँ भी थे सब लोग पहुँच गए। पूरे सोनपुर हो, मोतिहारी हो, पटना हो, मोकामा हो, Bihar शरीफ हो, जिनको जहाँ से आना था वो आए।
अच्छा, एक एक बात ज़रा समझ में नहीं आई कि आपकी जो मैडम है उन्होंने यहाँ इशारा किया था ऐसे, तो क्या गिरफ्तारी की भी बात हो रही थी, गिरफ्तारी की तलवार लटक रही थी?
वो स्पष्ट बोलना चाह रहे थे कि आप बताइए हमको तेजस्वी जी के बारे में, नहीं तो हमको फिर भोला बाबू वाला एक्शन लेना पड़ेगा। हम बोले कि हम बोले कि देखिए भोला बाबू में हमारे में
मतलब भोला यादव को जो गिरफ्तार किया गया है।
ठीक है ठीक है रुपेश, तो पंद्रह घंटे की ये पूरी कार्रवाई चली है और उसी पर सुनील सिंह की तरफ से पूरी जानकारी, पूरी डिटेल tv nine Bharatvarsh को दी जा रही थी।
थोड़ा डिफरेंस है। आप।